हाय फ्रेंड्स, मैं Ritu Nagpal. देखिए काफ़ी टाइम से फरमाइश आ रही थी कि इस तरीके की जेब जो बनती है, आप ये देखेंगे ये ऐसी जेब है, इस तरीके की जो जेब बनती है वो बताई जाए कि कैसे बनाई जाती है। तो अब मैं आज एक बच्चे के उसमें बनाने जा रही हूँ, तो सोचा कि आप लोगों को भी बता दूँ कि इस तरीके का जेब होता है, आप किसी में भी डाल सकते हो, बच्चों में, जेंट्स में, ऐसे। तो कैसे बनाई जाएगी वो मैं आपको आज बताने जा रही हूँ। तो चलिए देखिए, दिखाने जा रही हूँ आपको कि इस तरीके की जेब आप किस तरीके से कैसे बना सकते हैं। तो ये बच्चे का sweater बनानी हूँ, 64 फंदे मैंने इसमें डाले हुए हैं। 64 फंदे या जिसके लिए भी आप बना रहे होंगे, मैं उसके लिए आपको बताने जा रही हूँ कि बॉर्डर बनाइएगा जितना भी आपको बनाना होगा। फंदे आपके पास आपने बड़ों के लिए बनाना है तो ऑब्वियसली ज़्यादा होंगे, छोटों के लिए बनाना होगा तो उस तरीके से होंगे। मैं आपको क्राइटेरिया मीन्स आपको टेक्निक बता रही हूँ कि किस तरीके से आप इस जेब को बना सकते हैं, वो बताने जा रही हूँ। चाहे बड़ों के लिए बनाइए या छोटों के लिए बनाइए, बस फ़र्क क्या होगा कि जो मैं अभी आपको बताने जा रही हूँ वहाँ मैं बता दूँगी कि बड़ों के लिए थोड़ा ज़्यादा रखिएगा, छोटों के लिए कम रखिएगा, इस तरीके से। चलिए देखिए 64 फंदे हैं। अब मैं करूँगी क्या, देखिएगा। अब पहले तो 8 फंदे सीधे बनाऊंगी, 1 2 3 4 5 6 7 8। ये देखिए 8 फंदे मैंने सीधे बनाए। अब यहाँ से मैं इस जेब के लिए बनाना शुरू कर दूंगी। किस तरीके से करूंगी देखिएगा। ये 8 फंदे यहाँ और 8 फंदे यहाँ रखूंगी। वहाँ पे आप चाहे तो एक मार्क डाल सकते हैं अपने उसके हिसाब से कि आपको मार्क लगाना हो इसमें। अब ये देखिए 8 फंदे बनाए, यहाँ पे आप एक मार्कर ज़रूर लगा लीजिएगा। यहाँ से हमने शुरू करना है। अब देखिए करना क्या है, पहला फंदा बनाया और यहाँ पे हमने जो है इस तरीके से एक फंदा बनाना है, फिर दूसरा बनाया, फिर से एक फंदा बनाना है, फिर एक बनाया, एक बनाना है। यानी अब देखो इसमें एक फंदा हमने बनाना है और एक फंदे के बाद हमने एक फंदा बढ़ाना है, इस तरीके से करना है। एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा बढ़ाएंगे, ऐसे पूरी जो लास्ट तक मैंने आपको 8 फंदे तक बनाया बताया है वहाँ तक आपने इसी तरीके से करना है। ऐसे एक फंदा बढ़ाना है, एक फंदा बनाना है, फिर एक फंदा बढ़ाना है, एक फंदा बनाना है। पूरी लाइन अब आप इस तरीके से कीजिएगा लास्ट के 8 फंदों तक।
अब ये देखिए इस तरीके से किया है मैंने, यहाँ आठ फंदे छोड़े हैं, यहाँ यानी कि सोलह फंदे मैंने निकाल दिए हैं। तो आप चौंसठ में से सिक्सटी फोर में से जब आप सिक्सटीन फंदे, सोलह फंदे निकाल लेते हो तो आपके पास जो है फोर्टी एट फंदे बच जाते हैं जो सेंटर में है, जहाँ मैंने दो का इस तरीके से मतलब हर एक फंदा बढ़ाया है। अब यहाँ पे लास्ट में जब मैंने सीधा फंदा बनाया तो यहाँ भी मैं एक इस तरीके से बढ़ाऊंगी। अब देखिए यहाँ पे फ़िलहाल मैं इसे सीधा बनाऊंगी आठ फंदों को, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। आ जाइए उल्टी लाइन पे। अब आपने क्या करना है, एक और सिलाई लेनी है, इस तरीके से लेंगे या डबल साइड पे ले लीजिएगा, ऐसे आपने सिलाई लेनी है। अब पहले तो मैं ये आठ फंदे उल्टे बनाऊंगी इस तरीके से, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब जो फंदे मैंने बढ़ाए हैं उस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, जो फंदे मैंने बढ़ाए हैं वो जो है मैं इसमें रखूँगी, अपने राउंड सिलाई में रखिएगा या यू पिन में रखिएगा या सिलाई पे रखिएगा या धागे में रखिएगा, वो आप अपने हिसाब से कीजिएगा। अब देखिए जो फंदे बढ़ाए हैं उसे मैं इस तरीके से इन पे सिलाई पे जो है उतारूंगी, ऐसे ये उतारा और इस वाले फंदे को जो है मैंने उल्टा बनाना है ऐसे। फिर ये वाला उतारूंगी, इस वाले को उल्टा बनाऊंगी, यानी कि जो फंदा मैंने बढ़ाया है उस फंदे को मैं अभी फ़िलहाल सिलाई पे उतार उतार के बैक साइड पे ऐसे रखूंगी इस तरीके से। ये बनाया आपने, ये उतारा आपने इस तरीके से, फिर ये बनाया, ये बनाया, ये उतारा। ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा कि वो सिलाई में से निकले ना। फिर ये बनाया ऐसे, अगेन उसे उतारना है आपने, ऐसे उतारा, फिर इसे बनाया, इसे उतारा। ध्यान इसी चीज़ का रखिएगा कि जो आपने फंदा बढ़ाया है उसे नहीं बनाना है, उसे बैक साइड पे यहाँ पे आपने उतार के रखना है फिलहाल ऐसे। अब ये लास्ट हमारा इसमें फंदा आ गया, तो इसे तो आप इस तरीके से रखेंगे और इसमें ये। अब ये देखिए, ये पूरा करने के बाद अब हम इसे उल्टा बनाएंगे आठ फंदों को भी। अब ये देखिए इस तरीके से आया। अभी जो ये फंदे हैं मैं आपको ये बता दूं, ये सेंटर में उतने ही फंदे होंगे जितने हमने यहाँ रखे थे, उतने ही फंदे होंगे। अब इसे फ़िलहाल तो हम यहीं पे रहने देते हैं, इसे हम बाद में बनाएंगे। पहले हम ये जो फंदे हैं हमारे, कम से कम मैं चाहूँगी कि दो उंगल के आसपास, यानी कि दो उंगल के आसपास इसे मैं एक लाइन सीधी, एक लाइन उल्टी, एक लाइन सीधी। अगर आपने डिज़ाइन कोई डाला होगा तो आप सेंटर में उस डिज़ाइन को डाल सकती हैं या कहीं भी कुछ बना सकती है। मैं तो आपको सीधा उल्टा भी बना रही बन, बता रही हूँ क्योंकि मैं वही बना रही हूँ। तो एक लाइन सीधी, एक लाइन उल्टी, कम से कम दो उंगल के आसपास आपने बनाते हुए जाना है। और बाद में फिर हम किस तरीके से इसे करेंगे वो मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए इस तरीके से आपने एक लाइन सीधी और एक लाइन उल्टी करते हुए जाना है। और अगर आपने कोई डिज़ाइन डाला होगा तो आप उस डिज़ाइन को करते हुए जाएंगे। तो अभी तो मैं इसको उतार दूंगी मार्क को, तो फ़िलहाल मैं एक लाइन सीधी एक लाइन उल्टी करते हुए जाऊंगी इस तरीके से। देखिए ये अब ये देखिए दो उंगल बन गया है इस तरीके से, बारह लाइंस है एटलीस्ट जो मैं आपको बताऊंगी, देखिएगा इस तरीके से। अब करना क्या है, अब यहाँ से ये आठ फंदे और ये आठ फंदे मैं नहीं बनाऊंगी, इन्हें मैं पहले उतार के जो है रख लूँगी। तो हम बनाते हुए उतारेंगे उससे, क्योंकि धागा हमें यहाँ पे चाहिए, तो इन आठ फंदों को तो मैं बनाऊंगी। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। अब ये आठ फंदे मैं किसी में डाल के रख दूंगी। अब आप चाहे तो धागे में भी डाल के रख सकते हैं। ये देखिए ऐसे डाला आपने और रख दिया। अब ये फंदे हम बनाते हुए जाएंगे और लास्ट के आठ फंदे भी मैं नहीं बनाऊंगी। तो ये फंदे तो मैं इस तरीके से बनाऊंगी, देखिएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ बता दूं, अगर बड़ों के लिए बना रहे हो तो दो उंगल से ज़्यादा, तीन उंगल, चार उंगल, वो आप अपने हिसाब से रखिएगा जितने बड़े के लिए आप इसे बना रहे हैं। अब ये आठ फंदे भी हम जो है इसमें उतार के रखते हैं। अब हमें देखिए इन्हें बनाना है। अब कैसे बनाना है वो देख लीजिएगा। सबसे पहले तो ये जो ये फंदे हैं वो बनाएंगे, बाकी हम फंदे अभी छेड़ेंगे नहीं। इन फंदों को जो है हमें ये फंदा सीधा बनाऊंगी, ध्यान से देखिएगा। ये सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ किया, इसे उल्टा बनाया, धागा वापस किया और चार या पांच फंदे मैं सीधे बनाऊंगी। एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे। अब यानी कि ये टोटल मिला के छः फंदे बॉर्डर के हो गए। और अब जो है मैं बाकी फंदे इस तरीके से उल्टा बनाऊंगी और लास्ट के छः फंदे हमने फिर से सीधा बनाना है। कैसे वो देख लीजिएगा, क्योंकि यही दो लाइंस अब आपने दोहरानी है फिर। अब ये देखिए <clears throat> अब ये देखिए लास्ट के जो छः फंदे हैं उन्हें कैसे करूँगी। धागा आगे करके चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, धागा अपनी तरफ करके ये दो फंदे मैं ऐसे उतारूंगी इस तरीके से, उतारा बिना बुने हुए। अब पलट लीजिएगा।
अब पलट के आपने कैसे करना है, ये सारे फंदे हमने जस्ट सीधे बनाने हैं इस तरीके से, ऐसे। अब सारे फंदे सीधे बनेंगे। अब ये देखिए लास्ट पे आ गए, ये वाला फंदा बिना बुने हुए ऐसे उतारेंगे और इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे। अब यही दो लाइंस आपने कम से कम अभी छः छः लाइंस तो मैं इसी तरीके से बनाऊंगी, उसके बाद हम इसे घटाना शुरू करेंगे। तो देखिए पहला फंदा सीधा, धागा आगे करके इसे उल्टा बनाया आपने ऐसे, फिर चार फंदे सीधे, अगेन ये फंदे उल्टे और लास्ट के फिर से हमें बॉर्डर बनाना है। अभी कम से कम आ, ये मेरी दूसरी लाइन है, चार लाइंस मैं इसी तरीके से और करूँगी और उसके बाद हम इसे घटाना शुरू कर देंगे। अब ये देखिए लास्ट के छः फंदे, एक दो तीन चार सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ, इन दो को उतार दिया। अब चार लाइंस और इसी तरीके से करूँगी। अब ये देखिए इस तरीके से मैंने चार लाइंस और बना ली। अब टोटल में देखिएगा एक दो तीन चार, यानी कि आठ लाइंस बनी हुई है। अब देखिए करना क्या है हमने, अब हमें इसे घटाते हुए जाना है। कैसे वो देखिएगा, ये चार छः फंदे तो सीधे बनाऊंगी, दो तीन चार पाँच छः। अब यहाँ से मैंने तीन फंदे बंद करने हैं, तो इसे उतारा, ऐसे लिया, दो का एक किया, अगेन इसे उतारा, ऐसे लिया, दो का एक किया, फिर इसे उतारा, ऐसे लिया, दो का एक किया। तो देखिए तीन फंदे मैंने यहाँ बंद कर दिए। अब पहले ये फंदे सीधे और लास्ट में फिर से मैंने तीन फंदे बंद करने हैं बॉर्डर से पहले। अब ये देखिए बॉर्डर से पहले दो दो चार दो छः फंदे हैं, ऐसे दो का एक करूँगी, अगेन ऐसे दो का एक करूँगी और फिर से दो का एक करूँगी। तो यहाँ तीन बंद किए, यहाँ तीन। बॉर्डर तो जिस तरीके से बन रहा है वैसे ही बनाना है हमने, और उल्टी लाइन में भी जैसे बॉर्डर बन रहा है बनना है वो बनाएंगे और बाकी सारे फंदे उल्टे जाएंगे। इसकी अगली लाइन मतलब इसके बाद की दो लाइंस में हम नहीं घटाएंगे और फिर घटाएंगे। तो देखिए ये एक लाइन, फिर एक लाइन, फिर एक लाइन, यानी कि तीन लाइन में अब हम नहीं घटाएंगे और फिर से घटाएंगे।
अब ये देखिए उल्टी लाइन कर ली, ये एक सीधी और एक उल्टी, ऐसे करूँगी, उसमें घटाऊंगी नहीं मैं। ये देखिए तीन लाइन में मैंने अभी नहीं घटाया, आप ये देखेंगे। अब फिर से हम दो फंदे, दो दो फंदे घटाएंगे बॉर्डर के बाद। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये किया, इसे उतारा, ऐसे लिया, दो का एक कर दिया आपने। अगेन इसे उतारा, ऐसे लिया, दो का एक। अब बाकी फंदे सीधे और लास्ट में बॉर्डर से पहले दो फंदे कम करने हैं हमने। देखिए फिर से आ गए, इस बॉर्डर से पहले चार फंदे हैं, दो का एक, अगेन दो का एक, फिर सारे फंदे सीधे। अब तीन लाइन फिर से वैसे ही बनाऊंगी, एक उल्टी, एक सीधी और एक उल्टी, इस तरीके से। फिर उसके बाद हम फिर से दो का एक करेंगे, एक उल्टी, एक सीधी, एक उल्टी लाइन बनाऊंगी, फिर से दो का एक, तीन लाइनों के बाद करेंगे हम। अब ये देखिए फिर से तीन लाइन कर ली, अगेन दो दो फंदे बंद करूंगी, छः फंदे बनाए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, फिर इसे उतारा, ऐसे लिया, दो का एक किया, अगेन इसे उतारा, ऐसे लिया, दो का एक, और लास्ट में भी बॉर्डर से पहले दो का एक करूंगी, यानी कि दो फंदे घटाऊंगी। अब ये देखिए फिर से बॉर्डर से पहले चार फंदे हैं, ऐसे दो का एक, ऐसे दो का एक, अगेन ये फंदे सीधे।
देखिए अब मैं आपको थोड़ा सा पहले दिखा दूंगी किस तरीके से इसकी शेप आ रही है। ये देखिए, ये देखेंगे आप इस तरीके से इसकी जो है शेप ऐसे बनती हुई जा रही है। तो अभी थोड़ी सी और अंदर जाएगी, उसके बाद हम इसे एक एक फंदा करेंगे। पहले इसके बाद एक बार और मैं दो का एक करूँगी। अब जो है मैं इसकी अगली दो उल्टी लाइन करने के बाद ही दो का एक कर दूँगी। अब ये उल्टी लाइन देखिए उसी तरीके से दो, दो, चार, पाँच और ये छः, उसी तरीके से जैसे हम करते आए हैं बॉर्डर बॉर्डर बनेगा और बाकी फंदे उल्टे बनेंगे। अब देखिए अभी तक हमने कैसे बंद किया, पहले तीन किए, फिर दो, फिर दो, हर थर्ड लाइन में। अब एक एक फंदा बंद करते हुए जाऊंगी हर सीधी लाइन में। ये आपने बनाया छः फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। इसे उतारा, ऐसे लिया, दो का एक किया। फिर अब सारे फंदे इस तरीके से बनाऊंगी और लास्ट में भी एक फंदा घटाऊंगी। तो अब मैं एक एक फंदा घटाती हुई जाऊंगी। आ, मैं आपको बता दूंगी, मेरे ख्याल से जहाँ तक मैं समझती हूँ मेरे पास इसमें बीस फंदे ऊपर होने चाहिए। अट्ठाईस फंदे थे और अट्ठाईस फंदे या छब्बीस फंदे के आसपास जो है हम घटा लेते हैं। ये देखिए अब ये बॉर्डर से पहले छः फंदों से पहले दो का एक। अब यही चीज़ आप दोहराते हुए जाओगे सीधी लाइन में। इस तरीके से आपने दो का एक करना है और उल्टी लाइन जैसे बन रही है उसी तरीके से बनानी है। कम से कम मैं यहाँ पे बीस फंदे रखूँगी और उसके बाद थोड़ा सा बनाऊंगी और फिर उन्हें वहीं पे रहने दूंगी। अब मैं आपको पहले इसे करके बता देती हूँ। अभी मेरे पास चौंतीस फंदे हैं, थर्टी फोर फंदे हैं, तो मेरे को चौदह फंदे इसी तरीके से बंद करने हैं, यानी कि मैं बीस या बाईस फंदे हार्डली ऊपर रखूंगी। आप ये देखेंगे बीस फंदे होंगे, ये दो, दो, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, हाँ जी बिल्कुल बीस या बाईस फंदे मैं रखूंगी और बाकी फंदे मैं इसी तरीके से सीधी लाइन में एक एक फंदा कम करते हुए जाऊंगी और उल्टी लाइन जैसे बन रही है उसी तरीके से इसे बनाऊंगी।
अब ये देखिए यहाँ तक मैंने इसे घटाया है। मेरे पास इस समय बीस फंदे हैं और फिर मैंने चार लाइंस जो जैसा दिख रहा है उस तरीके से बनाया है। आप ये देखेंगे, आप चाहे तो थोड़ा लंबा भी रख सकती है। तो अब ये देखिए इस तरीके से बना है, आप देखेंगे। अब हमने इसे यहाँ यहीं पे इसका धागा जो है काट देना है। थोड़ा सा छोड़िएगा लंबा और इसे यहीं पे काट दीजिएगा। अब ये हम यहीं रखेंगे, इसे हमने उठाना नहीं है। अब हमने उठाना है जो हमने ये फंदे डाले थे, ये देखिएगा जो ये डाले थे इन्हें हमने उठाना है और इन्हें अब हमने बनाते हुए जाना है। अब ये जो है यहाँ से हम इसे बनाते हुए जाएंगे। अब देखिए सिलाई ली है मैंने फिर से और इन्हें मैं पहले उल्टा बनाऊंगी, पहले सिर्फ इतने फंदे बनाऊंगी। ऐसे लेंगे आप और इन्हें ये लाइन तो उल्टी बनाऊंगी, पहली लाइन थोड़ा सा बस यहाँ पे हाथ टाइट रखिएगा, बहुत ढीला मत छोड़िएगा हाथ को, थोड़ा टाइट रखिएगा। ये देखिए ये लाइन हमने पूरी उल्टी बनाई। अब पलट के यहाँ से लाइन सीधी बनानी है इस तरीके से, ऐसे ये लाइन आप ऐसे सीधी बनाएंगे। अब देखिए यही दो लाइन्स हमने दोहरानी है जब तक कि यहाँ तक ये जो हमने छोड़े हैं फंदे यहाँ तक लंबाई इसकी नहीं आ जाती तब तक हमने ऐसे ही बनाना है। और फिर हमने ये आठ आठ फंदे भी दोनों साइड के उसी में लेने हैं। तो आपने इस तरीके से अब इसे बनाना है। थोड़ा सा हाथ ज़रूर टाइट रखिएगा ताकि ये पोर्शन आपका थोड़ा सा जो है टाइट रहे। तो चलिए पहले इसे यहाँ तक बना लेते हैं जो हमने ये आठ आठ फंदे छोड़े थे, इतनी लंबाई इसकी इस तरीके से पूरी कर लेते हैं। अब ये देखिए इस तरीके से मैंने बनाया है। आपने नापना ऐसे है, आप इस तरीके से रखेंगे और ये देखिए अब ये आ गया हमारा इसके बराबर। तो अब ये मैं सीधी लाइन पे हूँ, तो देखिए सीधी लाइन में सारे फंदे पहले इस तरीके से सीधे बनाऊंगी।
अब ये देखिए सारी लाइन मैंने इस तरीके से सीधी कर ली है। अब ये जो आठ फंदे हैं ये भी मैं जो है सिलाई में लेकर बनाऊंगी। तो आप इस तरीके से उतार दीजिएगा। ये आपने उतारा। अब हमने इस तरीके से ये भी ऐसे लेना है। थोड़ा सा यहाँ पे टाइट रखिएगा हाथ। अब उल्टी लाइन में ये सारे फंदे उल्टे और ये आठ फंदे भी साथ में बनाऊंगी। अब ये देखिए फंदे भी मैं जो आठ है वो इसमें बनाऊंगी। देखिए आठ फंदे आपने ऐसे लिए और इन्हें भी उल्टा बना दिया। अब हमने ये सारे फंदे एक साथ बनाते हुए एक लाइन सीधी और एक लाइन उल्टी करते हुए जाना है। ये देखिएगा इस तरीके से। अब हमें ये उतना एक सीधी एक लाइन उल्टी करनी है जितना हमने ये बनाया है। यहाँ तक की लंबाई ना पहुँच जाए इसमें, तब तक हमने इसे वैसे ही बनाना है। अगर आपने डिज़ाइन डाला होगा तो आप डिज़ाइन डालिएगा, अदरवाइज़ एक लाइन उल्टी और एक लाइन सीधी का क्रम करते हुए इसकी जाना है हमने। जहाँ तक हमने ऊपर वाला हिस्सा बनाया है वहाँ तक आपने इसी तरीके से करते हुए जाना है। अब हमारे पास आप ये देखेंगे कि बराबर उतने ही फंदे होंगे जितने फंदे हमारे पास नीचे थे, 64 फंदे। ये ध्यान रखिएगा कि उतने ही फंदे होने चाहिए जितने हमारे पास पहले स्टार्टिंग में थे। और आगे ऊपर आप इसको बंद कैसे करेंगे, जो हमने फ्रंट साइड इसकी जेब जो बनाई है वो मैं पहले ये पूरा हो जाए उसके बाद आपको बताती हूँ कि आप किस तरीके से उसे जो है बंद करेंगे।
तो चलिए पहले इसकी जो है अब लंबाई यहाँ तक पूरी कर लेते हैं। अभी आप ये देखेंगे ऐसे आ गया। अब ये, अब इसकी लंबाई यहाँ तक पूरी करते हैं, फिर कैसे जोड़ेंगे वो मैं आपको इसमें बताऊंगी। अब ये देखिए, ये मैंने इसके बराबर बना दिया, आप देखेंगे इस तरीके से, ये देखिएगा ये इसका फ्रंट पार्ट है ऐसे, और ये इसका जो मैंने बैक में अभी बनाया है। अब हमें जो है इसको जोड़ना है, किस कैसे जोड़ेंगे वो मैं आपको अभी आइडिया दे देती हूँ, क्योंकि सबके लिए देखिए जिसके लिए भी आप बना रहे होंगे सबके पास अलग-अलग फंदे होंगे। अब मेरे पास जो है 64 फंदे थे, 64 फंदों में से मैंने दोनों साइड 8-8 फंदे रखे थे, तो सोलह, अ, 64 में से 16 निकाले, 48 फंदे बचे थे। अब मैं उन 48 फंदों में से, ध्यान से देखिएगा, उन 48 फंदों में से ये जो 20 फंदे हैं, यहाँ पे मैंने 20 रखे, आपने हो सकता है थोड़ा ज़्यादा रखा हो या थोड़ा कम रखा हो, आप उस हिसाब से कैलकुलेट कीजिएगा। 48 में से मैं ये 20 फंदे माइनस करूँगी तो मेरे पास बचते हैं 28 फंदे, ठीक है। 28 फंदों को मुझे दो पार्टों में करना है, यानी कि डिवाइड दो में करना है। 28 को दो में करूँगी तो 14 और 14। अब पहले 8 फंदे बनाऊंगी, फिर 14 बनाऊंगी, फिर इसको उसके साथ जोड़ूंगी और फिर बाकी फंदे बनाऊंगी। तो ये बिल्कुल आपका जो है सेंटर में आएगा। कैलकुलेशन ध्यान से देखिएगा, आ, मैं बिल्कुल बहुत आराम से धीरे धीरे बता रही हूँ कि कैलकुलेट किस तरीके से इसे करेंगे, क्योंकि अगर ये हल्का सा टेढ़ा इधर उधर हो गया तो देखिए ये ऐसे आएगा, ऐसे आएगा। तो इसे बिल्कुल सेंटर में लाने के लिए आपने जो है जितने भी आपके पास फंदे हैं उसमें से ये जो फंदे, एक सिंपल और बता देती हूँ, जितने भी फंदे हैं उसमें से ये 20 फंदे माइनस कीजिएगा, यानी कि 64 फंदे हैं माइनस 20, तो आपके पास बचते हैं 44 फंदे। 44 को दो में डिवाइड कीजिएगा, 44 को दो में भाग कीजिएगा, डिवाइड कीजिएगा, तो 44 का दो करोगे तो 20 जो है 2 आएगा। तो आपने पहले 22 फंदे यहाँ बनाने हैं, फिर इन 20 फंदों को आपस में जोड़ना है, फिर 22 फंदे आपने यहाँ बनाने हैं, तो एग्जैक्ट आपके पास फिगर बैठेगी। तो देखिए अब ये तो अभी यहाँ रख के मैं पहले 22 फंदे सीधे बनाऊंगी। अब ये देखिए 22 फंदे बन गए। अब इन्हें लूंगी साथ में ऐसे, इसे तो आप बैक कर लीजिएगा, इसको हम बाद में बंद करेंगे।
अब ये फंदे देखिए, ये और साथ में पीछे वाला बैक वाला, इन दोनों को हमने ये 20 फंदों को इस तरीके से बनाना है। ऐसे किया, फिर आपने दूसरा बनाया, दो का एक किया, जस्ट आपने दो का एक करना है ऐसे। तो ये देखिए यहाँ से बंद होता जाएगा। फिर ऐसे लिया, दो का एक किया, ऐसे लिया और दो का एक करते हुए गए। ये देखिए इस तरीके से आपने बंद कर दिया। अब बाकी फंदे हमारे जो 22 बचे होंगे वो हम सीधा बनाएंगे। अब उल्टी लाइन आप पूरी उल्टी करेंगे। अब इसके बाद जैसे आप बनाना चाहो वैसे आप इसे बना सकते हो। यहाँ दो तीन चीज़ें, ये उल्टी लाइन करने के बाद आपको मैं थोड़ा सा टिप्स दे दूंगी और बताऊंगी किस तरीके से इसको आप कर सकते हैं। देखिएगा ये उल्टी लाइन हो गई आपकी पूरी। अब आप ये देखिए इस तरीके से आपका जो है फ्रंट जेब जो दोनों तरफ से ऐसे होता है वो ऐसे बनता है। देखिए अब यहाँ पे दो तीन चीज़ें आपको बता दूं, मैं छोटे बच्चे के लिए बनाया है ये sweater, एक साल से सवा साल मतलब डेढ़ साल के बच्चे तक आराम से आ जाएगा ये sweater, एक से डेढ़ साल के। तो मैंने इतना ही रखा है और यहाँ पे इतना ही पोर्शन लिया है। और यहाँ पे जो मैंने ये बनाया है ये भी मैंने थोड़ा कम बनाया है उस हिसाब से, क्योंकि मुझे अब इसके जस्ट एक इंच या डेढ़ इंच के बाद जो है आर्म होल की कटिंग करनी है। <clears throat> तो अब आपने क्या करना है, आप जिसके लिए भी बना रहे हो तो ध्यान से रखिएगा, स्टार्टिंग तो देखो हमने यहीं से करनी है, जस्ट बॉर्डर बनाने के बाद से स्टार्टिंग करनी है। ये जो पोर्शन है ये आप थोड़ा बड़ा रखेंगे जिसके लिए भी बनाएंगे, और कटिंग उसके बाद उस हिसाब से शुरू करेंगे। और यहाँ के फंदे भी आप ऐस, उस अपने फंदों के हिसाब से रखेंगे। मेरे पास 64 थे तो मैंने 20 फंदे रखे हैं। आपके पास अगर मान लो 100 फंदे होंगे तो कम से कम 40 फंदे रखिएगा। इस तरीके से आप कीजिएगा, तब ये कहीं जेब जाके अच्छी सी दिखेगी और बनेगी। तो देखिए ये ऐसे आप देखिएगा अंदर इस तरीके से बन जाएगी। तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.